नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम मीन लगन के जातकों के लिए अगस्त का महीना कैसा रहने वाला है इसके विषय में चर्चा करेंगे। और वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट है कि जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो हम समझते हैं मीन लगन वालों को, तो मीन लगन वालों के लिए जो उनका लग्नेश देवगुरु बृहस्पति होते हैं वो उनके दशम भाव के स्वामी भी होते हैं और लगन के स्वामी भी होते हैं। और वर्तमान में गुरु स्वग्रही अपने ही घर में बैठा हुआ है, लगन में बैठा हुआ है, बहुत ही उच्च के परिणाम यहाँ पे दे रहा है और हंस महापुरुष नामक योग का भी निर्माण कर रहा है। अब देवगुरु बृहस्पति जो है वो ऐसा प्लेनेट है या ऐसा देवता है जिनका कोई शत्रु नहीं होता, वो जिसको वो मतलब किसी को शत्रु नहीं मानते। तो इसलिए वर्तमान में जो स्थिति बनी हुई है, क्योंकि इस समय जो गुरु यहाँ बैठे हुए हैं आपके, या देखिए आपकी ये एक फेमिनिन राशि में बैठे हुए हैं, सौम्य जो राशि है, जल तत्व की राशि है, तो वर्तमान में ये सभी आपके जो शत्रु हैं, जो आपका विरोध करते हैं, जो आपके हर काम में अड़चन अड़ाने की कोशिश अभी तक कर रहे थे या जो लोग कर रहे हैं, उन सभी का नाश यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति करते हुए नजर आएंगे। और लगन में बहुत शुभ गुरु बैठे हुए हैं, तो आपके मन में इस समय दया की भावना, शुभ कर्मों की तरफ मन प्रवृत्त होना या अच्छे कर्म करना या अच्छी भावनाएं, लोगों का मदद करना, सहायता करना, इस तरह के विचार बृहस्पति के लगन आने पर व्यक्ति को मिलते हैं। और जो लगन होता है वो हमारा अर्ज होती है, हमारी एक तरह से जिज्ञासा कह लीजिए या आगे बढ़ने के लिए जो व्यक्ति में झील होती है वो वो फर्स्ट हाउस से देखी जाती है। तो अभी इस समय सभी पवित्र कार्य करने की मन में आपको जिज्ञासा या अर्ज बढ़ती हुई नजर आएगी और सभी की मदद आप उस जो है वो आपके मन में इस तरह से आएगा कि मैं सबकी मदद करूं। तो ये गुरु की स्थिति बहुत अच्छी है, व्यक्ति को बहुत अच्छे रास्ते पर ले जाता है। और फर्स्ट हाउस को जो है वो ग्रंथों में देहम कहा गया है, देह का वर्णन प्रथम हाउस से किया जाता है। और उद्यम मतलब कि एफर्ट करना, मैंने जैसे आपको कहा कि अर्ज है काम करने की, वहाँ से पता चलती है फर्स्ट हाउस से, रूपम उसको कहा जाता है। तो इसलिए बिगिनिंग ऑफ न्यू इवेंट्स को नया इवेंट होना है आपकी ज़िंदगी में, तो यहाँ पर अभी जब तक देवगुरु बृहस्पति है तो जीवन में आपका यहाँ कुछ ना कुछ नया होने वाला है, कुछ नई शुरुआत यहाँ से होगी। आपके मन में इस तरह के विचार आएंगे या आप उस दिशा में प्रयासरत होंगे जहाँ से एक नई दिशा आपको यहाँ मिलती हुई नजर आएगी। तो गुरु की स्थिति बहुत उत्तम है, नई डायरेक्शन आपकी लाइफ में यहाँ से मिलने वाली है और अच्छे कार्य आपके हाथ से होंगे, बहुत अच्छा है। और यहाँ पर क्योंकि बिगिनिंग ऑफ इमेजिनेशंस भी होती है, आप सोचते हैं, इंस्पिरेशन आपको यहाँ मिलती है फर्स्ट हाउस से।
और फर्स्ट हाउस जो होता है वो हमारे एक्सपीरियंस का स्टोर हाउस भी होता है कि जो कुछ भी हमने अभी तक किया है उसका एक्सपीरियंस का जो स्टोरेज है वो फर्स्ट हाउस में, मतलब एक तरह से हमारे मस्तिष्क में या जो सिर में रहता है। तो वहाँ पर अभी ये सारी जितनी भी पवित्रताएं अभी आज तक आपने कर रखी थी, जो एक्सपीरियंस स्टोर हुए हैं, तो उस सभी का फल गुरु यहाँ पर लगन पर आने में आपको देगा। बहुत कोई नई अच्छी शुरुआत यहाँ पर उसको करता हुआ गुरु यहाँ नजर आएगा। और उसी के साथ साथ जो सबसे अच्छे इसमें एस्पेक्ट है या उसकी जो बात है वो गुरु का आपके पंचम भाव में शुभ की दृष्टि है। कर्क राशि पर उच्च की दृष्टि गुरु की पड़ रही है जो कि आपके पंचम भाव में है। तो पंचम भाव वैसे भी त्रिकोण होने की वजह से बहुत शुभ भाव माना जाता है। हमारे पूर्व पुण्य कर्मों का संग्रह पंचम भाव में होता है और वहाँ पर अभी जो शुभ परिणाम आपको मिलेंगे वो मिलेंगे आपकी क्रिएशन के। तो क्रिएटिविटी जो होती है वो हमारी, जैसे हम संतान को भी हमारी क्रिएशन मानते हैं, तो संतान के संबंध में आपको यहाँ पे बहुत ही अच्छी खुशी मिलती हुई नजर आएगी। और शुक्र वहाँ बैठा हुआ तो शुक्र को कवि भी कहा जाता है। तो जो लोग पोइट्री से लोग जुड़े हुए हैं, जिनका लेखन का कोई कार्य है, अध्यापन का कार्य है, टीचिंग डिपार्टमेंट से है, तो वहाँ कहीं उनको कोई सेमिनार अटेंड करने के लिए या कोई ट्रेनिंग करने के लिए यहाँ मौका मिलता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा पंचम भाव हमारे आमोद प्रमोद और प्रेम भाव भी होता है। तो यहाँ पर गुरु की दृष्टि शुक्र के ऊपर यहाँ पंचम भाव में पड़ने पर मीन लगन वालों का कोई नया प्रेम संबंध यहाँ पे बनता हुआ नजर आएगा। कोई प्रेमी या प्रेमिका आपके जीवन में प्रादुर्भाव उसका होता हुआ नजर आएगा। बच्चे के जन्म का समाचार भी आपको मिल सकता है। भाग्य का साथ आपको मिलेगा, ठीक है, और भाग्य का साथ मिलेगा उसी की वजह से जो है वो विदेश यात्राओं का मौका यहाँ मिल रहा है। और गुरु की दृष्टि आपकी जब आपके सप्तम भाव पे पड़ रही है तो विवाह के योग, विवाह जो अविवाहित हैं उनको विवाह के चांसेस मीन लगन वालों को यहाँ बनते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं गुरु की जो जो आपकी गुरु की जो दूसरी राशि है वो मैंने कहा दशम भाव में है, तो दशम संबंधी भाव के भी बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। कार्य व्यवसाय में आपके गवर्नमेंट सेक्टर से आपको लाभ की स्थिति यहाँ गुरु यहाँ दिलाता रहेगा। तो गुरु अकेला ही मीन लगन वालों के लिए जब तक यहाँ बैठा है बहुत उच्च के परिणाम आपको देता रहेगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं शनि ग्रह की। तो शनि जो है वो स्वराशि का होकर के एकादश स्थान में बैठा हुआ है। तो इस समय जो है शनि लाभ स्थान में बैठा हुआ बेशक है, लेकिन जो आपके इस समय आपके बड़े भाई बहन हैं या आपके मित्र हैं और दोस्त हैं आपसे, उनसे आपको थोड़ा सा सावधानी बरतनी होगी क्योंकि वो आपको धोखा मिल सकता है, या आप ये कह लीजिए कि समय पर वो आपके काम बिल्कुल नहीं आएंगे। और वहीं अगर आप किसी क्लब के मेंबर्स हैं या कोई सोसाइटी के मेंबर्स हैं, कोई या संस्था है, उसके सदस्य भी आपके साथ जो है वो अच्छा व्यवहार नहीं करेंगे और इन सभी चीज़ों पर आपके धन का व्यय होता हुआ नजर आएगा।
और इस महीने खास तौर पर मीन लगन वालों को कोई मेहमान उनके घर पे आएगा, उसकी खुशखबरी मेहमान के आने की मिलती हुई नज़र आ रही है। और कहीं हॉस्पिटल में आपका जाना हो सकता है, या कोई डॉक्टर से अपॉइंटमेंट यहाँ आपकी होती हुई नज़र आ रही है, या एकांत स्थान मतलब जहाँ पर लोगों को कम आ जाना जाना होता है या दुर्गम क्षेत्र, वहाँ पर मीन लगन वालों को शनि यात्रा करवाता हुआ नजर आ रहा है। उसके अलावा विदेशों से आपके सोर्स ऑफ इनकम बढ़ता हुआ नजर आएगा, विदेश से धन प्राप्ति के साधन यहाँ बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। प्रॉफिट और गेन आपको यहाँ पर हर तरह से जो भी कार्य आप करेंगे उसमें आपको लाभ होता हुआ नजर आएगा। और व्यापार, व्यापारी का वर्ग है जो व्यापारियों को फायदा होता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि जो शनि होता है वो हमारे कर्म का कारक होता है शनि। तो कर्म स्थान का स्वामी जो है दशम भाव का स्वामी जब लाभ स्थान में गया तो हमारे कर्म से, हमारे प्रोफेशन से हमें लाभ होगा। और एकादश का हाउस का लॉर्ड भी है तो कहीं ना कहीं इसमें विदेशी संबंध होंगे या हमारी इन्वेस्टमेंट है, उन सभी से आपको जो है वो लाभ यहाँ पे दिलाता हुआ नजर आएगा। और शनि की जो आप समझिए कि इसकी जो उच्च की दृष्टि जो है वो शनि की, वो आपके अष्टम भाव में पड़ रही है। और शनि उसके अलावा जो आपके पंचम भाव पे भी अपने मित्र शुक्र के ऊपर दृष्टि डाल रहा है, तो वहाँ पर शुक्र पर मित्र दृष्टि डालने से आपके जो विजडम है उसमें धैर्य लेकर के आएगा, ज्ञान को आपके जो है वो शनि यहाँ बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है, धैर्य दे रहा है तो सोचने की शक्ति आपकी अच्छी होती हुई नजर आ रही है। और उसी की वजह से अगर मीन लगन वाले इस महीने लॉटरी हो गया या शेयर मार्केट में रिस्क लेकर पैसा लगाते हैं, हालांकि आपके चार्ट को देखना पड़ेगा, लेकिन फिर भी मीन लगन वाले अगर इस तरह से करते हैं तो उनको लाभ कमाने की स्थिति यहाँ बनी हुई है। और जैसे मैंने कहा कि आप आपके अष्टम भाव में शनि की उच्च दृष्टि पड़ रही है तो अचानक धन प्राप्ति के योग यहाँ पर अष्टम भाव से भी आपको प्राप्त होते हुए नजर आ रहे हैं। आ, कोई आपका इंश्योरेंस का पैसा आपको मिलेगा, या कोई टैक्स आपने भरा था तो वो टैक्स के पैसे आपको वापस होते हुए नज़र आ रहे हैं, या कोई विल है आपकी, या कोई लेगेसी है, कोई आपको कोई ज़मीन प्रॉपर्टी कहीं से किसी की मिल जाए, तो इस तरह के योग भी मीन लगन वालों के लिए वर्तमान में बनते हुए नजर आ रहे हैं। और अब उसके बाद हम बात कर लेते हैं सबसे जो ग्रह जो मीन लगन वालों के लिए थोड़ा दिक्कत का कार्य होता है, जो दिक्कतें देता है, वो है शुक्र ग्रह, क्योंकि थर्ड और अष्टम भाव का स्वामी बनता है। लेकिन इस समय वर्तमान में शुक्र पंचम भाव में बहुत अच्छे परिणाम आपको देता हुआ नजर आ रहा है। खासतौर पर यहाँ शुक्र की वजह से आप किसी पुराने मित्र से या फ्रेंड से मुलाकात करते हुए नजर आ रहे हैं। और शुक्र भी आपको प्रेम संबंधी जितने भी कार्य हैं उसमें सफलता दिला रहा है। कोई प्रेमी या प्रेमिका आपके जीवन में वापस आती हुई नजर आ रही है। यहाँ वाहन खरीदने का योग भी जो आपको शुक्र की वजह से होता हुआ नजर आ रहा है। और अष्टम भाव का स्वामी पंचम भाव में गया है, तो कहीं ना कहीं जो मेडिटेशन, ध्यान से जो लोग जिनका कार्य है उसको उनको जो है सफलता मिलेगी। उसमें उनकी कंसंट्रेशन या चित्त बढ़ता हुआ लगता हुआ नजर आएगा, जिसकी वजह से अध्यात्म या मेडिटेशन में वो आगे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। और जैसे मैंने पहले कहा था कि शुक्र एक कवि है, तो पोइट्री रचना करना और खेल कूद का कार्य हो गए, मौज मस्ती हो गए, इन सभी से आपको लाभ की स्थिति यहाँ बनती हुई नजर आएगी। और वहीं इस महीने जो है वो आपके छोटे भाई बहनों का आपको प्यार प्राप्त होता हुआ नजर आ रहा है। आ, सब तरह से सुख उनकी तरफ से मिलने वाला है। और यहाँ पर जो आ, क्योंकि शुक्र जो होता है वो मैंने जैसे पहले कहा कि थोड़ा सा आपके साथ शत्रुता रखता है, क्योंकि शुक्र लगन के जो स्वामी गुरु है उसके साथ वो शत्रुता है, तो वहीं पर ही शुक्र की वजह से कहीं विवाह में परेशानी खड़ी कर, करता हुआ नजर आएगा। पत्नी की सेहत खराब होती हुई यहाँ पर देखने को मिलेगी, जो भी आपका स्पाउस है, और या फिर उसकी सेहत पर आपको धन का व्यय करते हुए आप नजर आएंगे अपनी पति या पत्नी पे। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सूर्य ग्रह की। तो सूर्य आपके छठे भाव में बैठा हुआ है, लगन का मित्र है और स्वराशि में होकर के बैठा है। सूर्य भी आपके घर छठे घर में अपनी राशि का बैठा हुआ है। तो यहाँ पर सूर्य इस समय कोई, जैसे मैंने कहा कि कोई शत्रु नहीं होते, तो शत्रु अगर होंगे भी तो सूर्य उसको यहाँ पे पूर्ण रूप से ख़त्म करता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन यहाँ सूर्य की स्थिति की वजह से जो आपके सर्वेंट्स हैं, जो आपके अधीन नौकर चाकर है, उनकी तरफ से या आपके सबॉर्डिनेट्स हैं उनकी तरफ से अधीनस्थ कर्मचारियों की वजह से आपको थोड़ी परेशानियाँ देखने को मिल सकती है। या आप कोई स्टाफ हायर करना चाहते हैं तो थोड़ा सा आपको दिक्कत यहाँ पे इस समय दिखाई दे रही है मीन लगन वालों को। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं अगर कोई डॉक्टर है या मेडिसिन के क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, क्योंकि इनका संबंध रहता है मीन लगन वालों का कोई ना कोई हॉस्पिटल से, नर्सेज हैं, कंपाउंडर्स हैं, तो क्योंकि जो इन सभी प्रोफेशन का कारक सूर्य को माना जाता है, तो वहाँ पे आपका कोई ना कोई इनके साथ संबंध बनेगा, या अगर ये जो जिनका प्रोफेशन ये है उनको लाभ यहाँ पे होता हुआ नजर आ रहा है। उसके अलावा जो जजेस हैं, लॉयर्स हैं, उन सभी को लाभ की स्थिति यहाँ बनती हुई नजर आ रही है जिनका वकालत का कार्य है। और यहाँ पर अगर आप कोई लोन आपका अटका हुआ था, कोई लोन के लिए आप प्रयासरत थे, तो लोन आपको यहाँ मिलता हुआ नजर आ रहा है। और डॉक्टर से कहीं मुलाकात आपकी इस महीने सूर्य की वजह से होती हुई नजर आ रही है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं मंगल की। तो मंगल आपके भाग्य स्थान का स्वामी होता है और सेकंड हाउस का लॉर्ड बनता है। तो यहाँ पर भाई बहन पर आपका थोड़ा सा प्रभाव अच्छा बिल्कुल नहीं पड़ रहा है, क्योंकि वो आपके थर्ड हाउस में मंगल बैठा हुआ है, तो छोटे भाई बहनों की वजह से परेशानी होती हुई नज़र आ रही है। और ख़ास तौर पर देखा जाए, लेकिन जो क्योंकि मंगल जो है यहाँ पर उच्च के परिणाम देगा, तो इसलिए जिनका जो बिजनेस क्लास है, जिनका अपना बिजनेस है, उनके लिए बहुत अच्छा है। बैंकिंग सेक्टर वालों के लिए धन का संग्रह करना हो या स्टोरेज डिपार्टमेंट है, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, या हम इकोनॉमी की बात करें या जीडीपी या जीएनपी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, ये सभी चीज़ें जो हैं, ये जो शब्द हैं, इन सभी से आपको जो है वो इन सभी लोगों को लाभ होता हुआ नजर आएगा। बैंकिंग सेक्टर से भी आप जो है जुड़े लोग हैं उनको भी लाभ की स्थिति यहाँ बनती हुई मंगल की वजह से होती हुई नजर आ रही है।
और भाग्य का आपका साथ होगा, क्योंकि भाग्य का स्थान का स्वामी मंगल आपका उच्च के परिणाम यहाँ देता हुआ नजर आ रहे हैं। और आपके मित्र हो गया, भाई बहन हो गया, या कोई आपको छोटी यात्राएं अगर आपकी होती हैं तो वो सभी आपके भाग्य में वृद्धि करती हुई नजर आएंगी और आपको लाभ दिलाती हुई नजर आ रही हैं मीन लगन वालों को। अब हम बात कर लेते हैं बुध ग्रह की। तो बुध केंद्र स्थान का दो केंद्र भाव का स्वामी होता है और वर्तमान में छठे भाव में गया है सूर्य के साथ। तो छठे भाव में ये आपकी रिलेशनशिप्स है या पार्टनरशिप्स है या विवाह में थोड़ी सी दिक्कतें देता हुआ नज़र आ रहा है, कोई ना कोई परेशानी वो आपको देखने को मिलेगी। और उसकी वजह से वो जो परेशानी आपकी वाइफ के साथ हो रही है या आपके पार्टनर के साथ हो रही है, उसकी वजह से घर पे मन नहीं लगेगा, घर पे मन अशांत रहने लगेगा, घर छोड़कर आपको जाना पड़ेगा, कहीं भटकते हुए इस महीने आपको रहना पड़ेगा। और एजुकेशन की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए भी ये कोई अच्छा समय नहीं है, जिनको बुध की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी, खास तौर पर उनके लिए बुध की स्थिति बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। और बात कर लेते हैं, क्योंकि फोर्थ हाउस में हमारे एग्रीकल्चर को देखा जाता है, कृषि के कार्य है, एनिमल हस्बेंड्री है आपकी, और उसके बाद पोल्ट्री फार्म की हम बात करते हैं, ठीक है, गार्डनिंग है, डेयरी इंडस्ट्री है आपका। तो इन सभी जितने भी ये कार्य हैं, इन सभी में जिनको बुध की दशा, अंतर्दशा चल रही होगी मीन लगन वालों को, तो वहाँ इन सभी कार्यों में भी आपको कोई ना कोई दिक्कतें इस महीने देखने को मिलेगी। या तो आपका सामान उचित दाम में नहीं बिकेगा या ख़राब हो जाएगा या कुछ ना कुछ वहाँ पर समस्याएं इस महीने मीन लगन वालों को देखने को मिलेंगी। और वहीं हम बात कर लेते हैं, क्योंकि ये रोग के घर में गया है तो आपका पेट के रोग यहाँ इस महीने आपको देखने को मिल रहे हैं, आपका पाचन तंत्र, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स आपको यहाँ पे मीन लगन वालों को इस महीने देखने को मिलेगी। और आपके नौकर चाकर की वजह से भी आपको परेशानी यहाँ पर झेलनी पड़ सकती है। नस नाड़ियों का रोग या दर्द भी आ, मीन लगन वालों को जिनको बुध की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी, खास तौर पर देखने को मिलेगी। अब हम जो है छायाग्रह राहु की बात कर लें तो राहु जो है वो मंगल के घर में गया है तो मंगल की तरह प्रभाव देगा। और घर परिवार में जो है वो आपके पिता की सेहत खराब रहने की वजह से परेशानी बनेगी। कुटुंब में, आपके घर में कहीं ना कहीं परेशानी रहेगी, क्योंकि पिता का स्वास्थ्य इस महीने जो है वो अच्छा नहीं रहने वाला है। और आपकी जो अनकंट्रोल्ड वाणी है, जिस जो आपकी वाणी है, जो जिस पे आपको लगाम इस समय नहीं लग रहा है, कि वैसे भी मंगल की राशि वहाँ पर है, तो यहाँ पर उसकी वजह से झगड़े के कारण बनते हुए नजर आ रहे हैं। और वही झगड़े जो है फिर आपका धन का नुकसान करेंगे, धन का संग्रह नहीं होता हुआ नज़र आ रहा है, तो दिक्कतें आपको यहाँ पर होती हुई नजर आएंगी, जिनको राहु की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा कोई भी चल रही हो। लेकिन ख़ास तौर पर यहाँ पर जो फिल्म इंडस्ट्री से लोग जो जुड़े हैं, जो एक्टर्स हैं, एक्ट्रेसेस हैं या डायरेक्टर्स हैं, उनको राहु अच्छे परिणाम यहाँ पर देता हुआ नजर आएगा मीन लगन वालों को।
और अब हम बात कर लेते हैं केतु ग्रह की। तो छाया ग्रह केतु जो है वो आपके अष्टम भाव में है, तो शुक्र की राशि में शुक्र की तरह प्रभाव देगा। तो यहाँ पर शुक्र की वजह से केतु भी आपको जो है व्यर्थ में आपको पूरे शहर में या आपका जो इलाका है वहाँ घूमना पड़ सकता है, व्यर्थ का भ्रमण जिसका कोई लाभ आपको होने वाला नहीं है। और छोटे भाई बहनों की वजह से भी परेशानी या दिक्कतें यहाँ देखने को मिल रही हैं। लेकिन केतु यहाँ आपको भूमिगत गड़ा हुआ धन दिलाएगा, मतलब कहीं से अचानक धन की प्राप्ति केतु से होती हुई नजर आ रही है। और वहीं इस महीने हो सकता है आपका जो शौक है वो आयुर्वेद हो गया या जो आयुष है, आयुर्वेद, यूनानी, सिद्धा, है ना, तो इन तरह के या होम्योपैथी हो गया, तो इस तरह के विषयों पर आपका जो है वो मन लगता हुआ नजर आएगा या इस पर पकड़ बढ़ती हुई नजर आ रही है, ये इस तरह के विषय पढ़ने में आपका शौक होता हुआ नजर आएगा मीन लगन वालों को। तो ये था मीन लगन वालों के लिए जो है अगस्त के महीने का लेखा जोखा, जिसमें खास तौर पर गुरु की स्थिति बहुत उत्तम बनी हुई है। वो अकेला ही ग्रह आपको सभी शुभ परिणाम यहाँ देता हुआ नजर आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video, please subscribe the channel. Thanks for watching the video.